प्लास सेवें दा टेनी टीचर छोटा अध्यापग नेम दा स्मालेस्ट इंसेक्ट यू हैब सीन सबसे छोटे इंसेक्ट का नाम बताओ जिसको तुमने देखा है दा वाइजेस्ट और सबसे लिग बुद्यमानों इज इट प्लाई क्या ये प्लाई है मक्खी है नो इट इजन्ट नहीं ये मक्खी नहीं है इज इट मास्कीटो क्या ये मच्छर है नो नाट दा मास्कीटो नहीं ये मच्छर नहीं है then it must be दावार फिर ये केड़ा होगा नो नाबदीज नहीं में से कोई नहीं है it is the aunt ये चीटी है the calmest and smallest but the wisest insect ये सबसे साधान पाई जाने वाली सबसे दिक छोटी और सबसे दिक गुदिमान केड़ा है दा इस्टोरी आप एन आंट लाइफ साउंस आल्मूस्ट अंट्रियू चीटी के जीवन की कहानी सुनने में लगभग असत्य प्रतीत होती है बट पूपिल हैब केप्ट आंट्स आइज पैट्स लेकिन लोगों ने चीटीओं को पालतू बनाया है और उनके रोज के कारविवहार को निकट से देखा है इसलिए हम इस छोटे परिश्रमी और बुद्धिमान प्राणी के बारे में बहुत सारी बातें जानते हैं एन आंट उजेज इट्स फीलार और आंटीना टू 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 अदर आंट्स बाई पासिंग मेंसेज थ्रो दिम एक चीटी जो है अपने फीलार या आंटीना का प्रियोग करती है जब वो किसी पास से गुजरने वाली चीटी से बात करती है और कोई मेंसेज इसको देना चाहती है वाचे रो आप आंट्स मूबिंग अप और डाउन दवाल दिवाल पर उपर जाती हुई या नीचे आती हुई चीटियों की एक पंक्ति को देखो इच आंट ग्रीट्स आल दी अदर्स कमिंग फ्रांदी अपोजिट डारेक्शन बाई टाचिंग देर फीलर हर चीटी जो है अपोजिट दिसा से आने वाली प्रतेक चीटी का उसके फीलर चूब करके श्वागत करती है देर आर मैनी काइंट्स आप आंट्स बहुत प्रकार की चीटियां है दा कामनिस्ट इमंग देम आर दी ब्लैक आइंड रेड वन्स सबसे साधान रूप से पाई जाने वाली उन चीटियों में काली चीटी या लाल चीटियां है लेकिन उन पर पर्याप्त मात्रा में ध्यान नहीं दिया है वाई डू दे लिग ये कहां रहती हैं इन देर कमफार्टेबूल होम्स खाल्ड नेस्ट आर आंट्स उनके आरामधाय घरों को निस्ट या आंठिल कहते हैं इच हैज हंडर्ड आप लिटिल रूम्स एंड पैसेज हर आंठिल में शैकणों की संख्या में रूम होते हैं और रास्ते होते हैं इन समा दीज रूम्स दा कुरीन आंट लेजिक्स इनके कुछ कमरों में रानी चीटी अंडे देती है अदर्स आर नर्सरीज पार्दी यंग वन्स काल्ड ग्रब्स दूसरे छोटे छोटे बच्चे जिनको की ग्रब कहा जाता है उनकी देखभाल के लिए होते हैं बरकर्स है देर रिजर्बड क्वार्टर वरकर चीटियों के अलग क्वार्टर होते हैं दे स्पेंड मोस्ट आप देर टाइम सर्चिंग फार फूर्ड बे अपना अधिकान समय भोजन की तलास में वितीत करती हैं समरूम सर्व हैज स्टूर हाउस फार हिज फूर्ड कुछ कमरे जो हैं भोजन को इकठा करने के लिए प्रियूग किये जाते हैं सोल्जर साइब सेपरेट बारेक्स सिपाहियों के अलग रूम होते हैं नो वरकर हैज इवर ट्राइट टू लिब इन सोल्जर साउस कोई वरकर चीटी कभी भी सिपाही के घर में रहने की कोशिस नहीं करती है नो सोल्जर हैज इवर गान आउट सर्चिंग फार पूर्ट कोई सिपाही चीटी कभी भी बोजन की थलास में नहीं जाती है नो वरकर और सोल्जर और किलीनर हैज इवर हार्मड एग रब कोई भी काम करने वाली चीटी सिपाही चीटी या सफाही वाली चीटी ने कभी भी बच्चे को चीटी के बच्चे को नुकसान नहीं किया सो यू सी इस प्रकार तुमने देखा एन आंट्स लाइप इस वेरी पीसफूल एक चीटी का जीवन बहुत सांत्री होता है इड़ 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 से राव बर्क इंटलीजेंटली एंड ब्रेवली हर चीटी अपना हिस्से का काम बुद्धिमानी से और बड़ी बहादुरी से करती है एंड निभर फाइट्स बीद अदर मेंबर आप दी ग्रूप और अपनी ग्रूप के मेंबरों से कभी जगड़ा नहीं करती है दा कुईन इस दा मदर आप दी इंटायर पापलेशन आप दी खालोनी राणी चीटी जो है पूरी जनसंख्या की मा होती है इसका जीवन लगभग पंदरा वर्स का होता है इसके एक जोड़ी पंक होते है बट्टो बाइट्स देम आप आप्टर इस बेडिंग फ्लाइट लेकिन अपनी बेडिंग उडान के बाद वह इन्हें काट कर गिरा देती है इस फ्लाइट टेक प्लेस आने हाट समढ़डे यह उडान जो है गर्मी के गर्म दिन पर होती है दा कुईन लेस दा नेस्ट रानी चीटी अपना नेस्ट छोड़ देती है और एक मेल आंट से मिलने के लिए बाहर उड़ती है आ ड्रोन या जिसे ड्रोन कहा जाता है हाई अपिंदाया यह उपर आकास में उचाई पर जाती है आनिट रेटन टू अर्थ रती उपर लोटनी के बाद इट गेट रिट्स आप इट्स मिंग्स यह अपने बंकों से छुटारा पा जाती है और फिर कुछ नहीं करती है केवल अंडे देती है एक्स हैच अंडे फूटते हैं और बच्चे बाहर निकलाते हैं सोलजर्स गार्ड दें सिपाही चीटिया उनकी रच्चा करती हैं वरकर्स फीड एंड प्लीन दें कार करने वाले उनको खिलाते हैं उनकी सफाई करते हैं आल्सो कैरी दें एवाउट डेली फार एरिंग ससाइजन संसाइन और गरब चीटियों को बेप्रति दिन बाहर हवा अभ्यास और शुर की धूप के लिए बाहर ले जाते हैं टू और थीरी बेजे लेटर दो या तीन सप्ता के बाद गरब्स बीकम कोकून गरब चीटि जो है कोकून बन जाती है एन लाई विदाव फूड और अर एक्टिविटी फार थीरी बेजे और तीन सप्ता और बिना कुछ खाये और बिना हिले डूले पड़ी रहती है देन्दा कोकून्स ब्रेक्स फिर कोकून फूटता है and perfect aunts appear और पूर्ण चीटी निकलती है Now it is time for teaching and training अब ये समय है जब उन्हें पढ़ाना भी है और training भी देना है New aunts learn their duties from the old aunts as workers, soldiers, boulders, cleaners, etc नई चीटियां जो हैं अपना कार पुनानी चीटियों से worker के रूप में, सिपाही के रूप में या boulder बनाने वाले के रूप में या सफाई कर्मी के रूप में सीखती है After a few big training the small aunts are ready to go out into the big world आप बर कुछ सप्ताओं की training के बाद छोटी चीटियां जो हैं वो बाहर बड़े संसार में कार करने के लिए जारने के लिए तैयार हो जाती है An ant hill is a home not only for aunts, एक ant hill येवल चीटियों को रहने का घर नहीं है But also for some other creature, beetle, lesser breed, off ant and green fly लेकिन कुछ और दूसरे प्राड़ी भी इसमें रहते हैं जैसे beetle, lesser breed, off ant and green fly Why do aunts want these alien creatures to live in their midst ये जो चीटियां हैं इन विदेशी प्राड़ीओं को अपने घोसलों में रहने की इजाज़त क्यों देती है For several reasons इसके बहुत से कारण है Some give up smell pleasant उसमें अच्छी खुसबू आती है To the aunt senses जिसको चीटियां पसंद करती है Others give sweet juice दूसरी मीठा मीठा रस देती है Some are just pet are लेथिंग कुछ चीटियां केवल खेलने के लिए या पालतू के लिए होती है Like cats and dogs to human being जैसे मानो प्राड़ी, बिल्ली या कुत्ते पालता है The green fly is the aunts काउ Green fly जो है चीटियों की गाय है The aunts train it to give honeydew like milk With a touch of their antenna चीटियां इसके antenna को चू करके इससे honeydew प्राप्त करती है The milk eat just as The milk दकाउवे इसको ऐसे ही दूरती है जैसे हम गायग होते है Have human learned as much as aunts have क्या मानों ने उतना सीख पाया है जितना चीटियों ने सीखा है Perhaps they have said उन्होंने भी सीखा है But they haven't put their learning to good use ठेकिन उन्होंने अपने ग्यायन को अच्छे कार्यों में प्रियोक करना नहीं सीखा है They may still learn a few things from this tiny teacher उन्हें अभी भी इस छोटे अधापक से कुछ बातें सीखनी है Hard work, cutting परिश्रम, sensor duty, करता विकाग्यान, अनुशासन, discipline, सफाई, cleanliness, care For the young man, छोटे बच्चों की देखवाल and above all सबसे उपर A firm loyalty to the land, वेर्दे लीप और जहां में रहते हैं उस देश के प्रती सच्ची भकते